हाँ जी भाइयों, तो क्या हाल चाल है आप सबके? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे से होंगे और एक अच्छी विनिंग कर रहे होंगे। तो भाइयों, आज दोपहर में तीन बजे मैच है हमारा पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड का, जो कि तीन बजे खेला जाएगा। फर्स्ट ओडीआई भी हमने कवर किया था, उम्मीद करता हूँ आप सब लोगों ने अच्छा किया होगा, क्योंकि मैंने जो टीम दी थी उस टीम से मैंने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया था, विनिंग मैंने आपको शेयर करी थी। तो उम्मीद करता हूँ सारे भाइयों ने अच्छा कमाया होगा। तो ये मैच भी उसी तरह का प्रॉफिटेबल मैच होने वाला है, ठीक है ना। किस प्लेयर को लेना है, किस प्लेयर को छोड़ना है, जीएल पिक क्या हमारी होगी, स्मॉल लीग पिक क्या होगी, ठीक है, किसे ड्रॉप करना है, ये सारी चीज़ें मैं वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। ध्यान से इसको देखना वीडियो को, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है और बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, ठीक है। हो सकता है आपका जीएल निकल जाए अगर ध्यान से देखो तो, क्योंकि जीएल पिक में बताता हूँ, ठीक है, सारी चीज़ें जीएल की डिटेल में बताता हूँ मैं, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना। चलो अब बात करते हैं आज के मैच की, सेकंड ओडीआई जो कि पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच में खेला जाएगा। पाकिस्तान ने पहला मैच तो जीत लिया था, ठीक है, लगता है ये मैच भी जीत जाएगी पाकिस्तान, क्योंकि रिकॉर्ड इसके बहुत तगड़े हैं इस पिच पे। तीन बजे मैच स्टार्ट होगा सेम स्टेडियम में, National Stadium Karachi में, जो पिछले बार हुआ था, ठीक है। ये वो स्टेडियम है, काफ़ी अच्छा स्टेडियम है। बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। पिच रिपोर्ट जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, इस टाइम भी समझो स्कोर बहुत अच्छे पड़ते हैं, बैटिंग फ्रेंडली पिच है, ठीक है। और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, टीम टॉस जीत के चेजिंग के लिए जाती है, ठीक है, चेजिंग थोड़ी आसान होती है यहाँ पे, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे वेन्यू की। लास्ट मैच यहाँ पे पाकिस्तान से न्यूजीलैंड का जो हुआ था, दो सौ पचपन रन न्यूजीलैंड ने मारे थे, पाकिस्तान ने आराम से चेज़ कर लिया था, दो सौ अंठावन रन आराम से मार दिए थे चार विकेट पे ही, ठीक है। रिजवान ने काफ़ी अच्छा खेला था, बाबर आजम ने काफ़ी अच्छा खेला था। उससे पहले भी दो सौ संतानवे रन का चेज़ दो सौ निन्यानवे हो गया, ठीक है। तीन सौ पाँच जो रन पड़े थे उसमें सेकंड इनिंग जो थी ना, वो टीम लड़खड़ा गई थी, ठीक है। बट ऐसा होता कम है, टीम अगर अच्छा करेगी तो चेज़ बड़े आराम से यहाँ पे होता है। तो इस मैच में भी चांस है ना कि सेकंड इनिंग जो है आपका चेजिंग होगा, मोस्टली जो है टॉस जीत के लोग चेज़ ही करेंगे। वेन्यू पे पाकिस्तान ने तीन मैच खेले, तीन के तीन जीते हैं। न्यूजीलैंड ने एक खेले, एक हार गया, ठीक है। पेसर्स को यहाँ उनतीस विकेट मिले हैं टोटल, स्पिनर्स को चौबीस विकेट मिले हैं। एक चीज़ ध्यान देना, फर्स्ट इनिंग में पेसर्स पंद्रह विकेट निकाले हैं, सेकंड इनिंग में चौदह विकेट निकाले हुए हैं। स्पिनर्स को सेकंड इनिंग में ज़्यादा मदद मिलती है, ठीक है ना, क्योंकि ब्रेसवेल को तुमने देखा होगा इजली विकेट निकाला था दो विकेट, जबकि पार्ट टाइमर बॉलर है। फिलिप्स भी आया, वो भी एक विकेट निकाल कर चला गया। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, फर्स्ट इनिंग में दस विकेट निकालते हैं, फर्स्ट इनिंग में स्पिनर्स कम विकेट निकालते हैं, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, ये आपको ग्रैंड लीग में मदद करेगी। कैसे करेगी आगे वीडियो में बना रहा हूँ, मैं बताता हूँ आपको। बात करते हैं पाकिस्तान के प्लेइंग लाइन की। पाकिस्तान की प्लेइंग में वही थी जैसा कि मैंने बताया था, सेम खेली और सेम इसमें भी होने वाला है। फ़खर ज़मान, इमामुल हक ये मोस्टली आएंगे, मोस्ट प्रोबेबली चांस है कि ये ओपनिंग करने आएंगे, ठीक है, इनमें कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। वन डाउन आएगा बाबर आजम, then Rizwan, Haris Sohail, Salman Ali Agha, Mohammad Nawaz, Mohammad Wasim, Usama Mir, Naseem Shah, Haris Rauf, ठीक है। बात करते हैं प्लेयर्स के स्टैट्स की, पाकिस्तान प्लेयर्स के स्टैट्स की हेड टू हेड में और वेन्यू स्टेट दोनों की बात करेंगे।
फ़खर ज़मान पहले भी मैंने बोला था वेन्यू पे अच्छा करता है, ठीक है, पहले भी मैंने बोला था वेन्यू पे अच्छा करता है, ग्रैंड लीग में इसको ट्राई ज़रूर करना। तो जिस भाइयों ने ट्राई किया था वो जीएल मिनी जीएल ज़रूर निकाले होंगे, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे नौ मैच इसने खेले हैं, छियालीस के एवरेज से खेलता है ये। फर्स्ट इनिंग में इसने चौंसठ और पैंसठ मारे हुए हैं। सेकंड इनिंग में जब ये खेलता है तो बयासी रन किया था, दो रन किया था, बारह रन किया था। फर्स्ट इनिंग में पचास के एवरेज से खेलता है, सेकंड इनिंग में इकतालीस के एवरेज से खेलता है। वेन्यू में इसका एवरेज देख लो चौवालीस का है, मैंने पहले भी बताया था। बारह मैच इसने यहाँ खेले हुए हैं, चार सौ तिहत्तर रन मारे हैं, छः बार फिफ्टी प्लस का स्कोर यहाँ पे किया हुआ है। फॉर्म की बात करें छप्पन रन, सात रन, बत्तीस रन, बावन रन, बीस रन। इमामुल हक पिछले बार थोड़ा सा डाउन हो गया, मतलब ये प्लेयर बहुत अच्छा है और काफ़ी कम लोग इसे लेके जाएंगे। जीएल की बहुत अच्छी पिक है तुम्हारी। बाईस का एवरेज है, पाँच मैच में बयासी रन किए हैं इसने, ठीक है। वेन्यू की बात करें तो चालीस का एवरेज है, याद रखना। तो मोस्टली लोग अब फ़खर ज़मान को पिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे तुम इसे ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हो क्योंकि इसे लोग नहीं लेकर जाएंगे अपनी टीम में, तो मोस्ट प्रोबेबली चांस है इस बार ये अच्छा कर जाए, ठीक है। जीएल में से ज़रूर ट्राई करना, चार बार इसने फिफ्टी प्लस का स्कोर यहाँ पे किया हुआ है। बात करते हैं बाबर आजम की, क्लास प्लेयर है, ठीक है, मिनी विराट कोहली इसे कहते हैं, छोटा विराट कोहली पाकिस्तान का, पर बाप तो बाप होता है, सबको पता है, ठीक है। चलो भाई बात करते हैं बाबर आजम की। बाबर आजम ने यहाँ पे बारह मैच में चार सौ इक्यासी रन मारे हैं चौवालीस के एवरेज से, ठीक है। और फर्स्ट इनिंग ये खेलता है सैंतालीस के एवरेज से, सेकंड इनिंग खेलता है चौवालीस के एवरेज से। वेन्यू पे इसने साठ के एवरेज मेंटेन करके रखा हुआ है, चार सौ पचहत्तर रन मारे हैं, दो सेंचुरी यहाँ पे और दो फिफ्टी प्लस स्कोर है। फॉर्म की बात करें sixty six, thirty two, fifty three, twenty five, अच्छे फॉर्म में है ये, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन इसके साथ ही जाना होगा। रिजवान की बात करें, पिछले मैच में अच्छा खेला, बहुत अच्छा खेला, मैच इसी ने निकाला। और बात करें इसके फॉर्म की, फॉर्म मैंने कहा था ओडीआई में ये डाउन चल रहा है, बट इस मैच में इसका चांस है कि ये मारेगा। पहले ओडीआई मैंने बोला था जीएल की अच्छी पिक आपके लिए रहेगा और जिसने इसको जीएल में ट्राई किया वो जीता है, ठीक है। इसमें इसे सारे लोग सेलेक्ट करेंगे स्मॉल लीग में, तो अब ये सेफ चॉइस बन जाता है, तो जीएल में इसका कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है। वेन्यू पे बात करें चौंसठ के एवरेज से खेलता है ये, दो सेंचुरी इसकी यहाँ पे और टू फिफ्टी प्लस के स्कोर है। फॉर्म सतहत्तर, पंद्रह, संतावन, बत्तीस के हैं। हरीश हारिस सोहेल को देखना, ये प्लेयर अच्छा है, हिटिंग इसकी तुम लोगों ने देखी होगी कितना अच्छा हिट कर रहा था ये, ठीक है। तो हारिस सोहेल का मैं बता दूँ उनचास का एवरेज है इसका, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में इकतालीस के एवरेज से खेलता है, सेकंड इनिंग में पचपन के एवरेज से खेलता है। वेन्यू पे इसने चार मैचेस खेले हुए एक सौ चालीस रन किया हुआ है। फॉर्म बत्तीस रन, आठ रन, चौदह रन, बानवे रन, पंद्रह रन। एक चीज़ तुम ध्यान रखना, अगर पाकिस्तान का मिडिल टॉप ऑर्डर जो है अगर डाउन हुआ, ठीक है, तो मिडिल ऑर्डर यही आके संभालेंगे, हारिस सोहेल, सलमान अली आगा, ठीक है, और ऊपर से मोहम्मद रिजवान। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, फिर ये ग्रैंड लीग में तुम्हारे बड़े काम आने वाले हैं। सलमान अली आगा भी अच्छा प्लेयर है, बॉलिंग भी इसने कराया था मेरे ख्याल से, शायद इसने बॉलिंग कराई थी, नहीं हारिस सोहेल ने कराई थी, इसने शायद डाला था, शायद डाला था ओवर, ठीक है, हाँ ओवर डाला था इसने, ठीक है, ध्यान रखना। सलमान अली आगा ने ओवर डाला था, काफ़ी अच्छा, मतलब रन ज़्यादा नहीं देता, अच्छी बॉलिंग कराया था, विकेट लेस गया था, बट अच्छा ये ऑलराउंडर है एक तरह का, बहुत अच्छा ऑलराउंडर है। एवरेज इसका सैंतीस का है, ठीक है। लास्ट फॉर्म की बात करें इसकी तो तेरह रन बनाए थे, जीरो विकेट, क्योंकि नीचे आया था, उससे पहले टॉप ऑर्डर ने रन बना दिया था पाकिस्तान के। प्लेयर अच्छा है, जीएल में आप इसे ट्राई कर सकते हो, ठीक है। मोहम्मद नवाज़ की बात करें, मोहम्मद नवाज़ ने भी अच्छा किया, ठीक है। वेन्यू पे इसका बयासी का एवरेज है, छः मैचों में दो सौ सैंतालीस रन किए हुए हैं, तीन विकेट लिया हुआ है, दो बार फिफ्टी प्लस है। फॉर्म की बात करें, दस रन जीरो विकेट, बीस रन एक विकेट, पाँच रन एक विकेट, चार रन अट्ठाईस run zero wicket. Wasim junior पूरा स्पेल अपना कर नहीं पाया था, एक विकेट इसने निकाले थे, ठीक है। फॉर्म की बात करें, एक wicket zero wicket zero wicket, ठीक है। सोलह विकेट इसके ओडीआई में है नौ मैचों में, अच्छा करता है ये भी, ये भी तुम्हारी जीएल की अच्छी पिक रहेगा, ठीक है ना। जूनियर वसीम जूनियर जीएल की तुम्हारी अच्छी पिक है। उसामा मीर ने काफ़ी अच्छा किया, विकेट इसने निकाला, दो विकेट निकाला। वेन्यू पे इसके चार मैच में तीन विकेट हैं, ओडी में मतलब ओडीआई में इसके चौहत्तर विकेट हैं, तिरालीस मैचों में विकेट टेकर बॉलर है। नसीम शाह का तो पता ही है, पिछले मैच का हीरो, पाँच विकेट इसने निकाले थे, ठीक है। और पंद्रह विकेट ओडीआई में इसके हैं, चार मैचों में विकेट टेकर बॉलर है, मस्त पिक रहेगा ये। हरीश रऊफ की बात करें ना तो हरीश रऊफ क्या है ना, सिलेक्शन गिरने वाला है, ठीक है। विकेटलेस रहा था, बॉलिंग अच्छी करा रहा था, बट विकेटलेस रहा, इस चीज़ का ध्यान रखना। बट पंद्रह मैचों में इसके ओवरऑल उनतीस विकेट हैं, ये भी एक तरह का जीएल और डिफरेंशियल पिक में काफ़ी अच्छा ये प्लेयर है, उसका ध्यान रखना, ये विकेट इस बार निकाल सकता है। स्टार्टिंग ओवर की बात करें तो पाकिस्तान से एनशाह एच रऊफ़ कराएंगे और डेथ ओवर में रऊफ़, वसीम और एनशाह आपको दिखेंगे। बात करते हैं न्यूजीलैंड के प्लेइंग इलेवन की। न्यूजीलैंड के प्लेइंग इलेवन में फिल एलन और डी कॉनवे, ये दोनों आएंगे ओपनिंग करने। वन डाउन आएगा केन विलियमसन, डेरल मिशेल आएंगे two down, then Latham, Phillips, Bracewell, Mitchell Santner, Ish Sodhi, Lockie Ferguson, Tim Southee. बात करते हैं न्यूजीलैंड के हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट्स की। तो फिन एलन एक मैच खेला, उनतीस रन मारा। हम्म, हमको फिल एलन जो आपने मैच देखा होगा, मुझे अच्छे टच में दिख रहा था, ये प्लेयर अच्छा कर सकता है। हम्म, अगर ये थोड़ा सा और आराम से खेले ना तो ये काफ़ी अच्छा कर सकता है। ये प्लेयर काफ़ी टच में मुझे दिखा, इसकी बैटिंग मैंने देखी थी, बहुत अच्छे से बैटिंग कर रहा था ये। अनलकी ये कैच हो गया, मारना चाहता बट ये कैच हो गया। शॉर्ट सिलेक्शन भी इसकी अच्छी थी बट टाइमिंग सही नहीं बनी, इस चीज़ का ध्यान रखना। जीएल की ये बड़ी अच्छी पिक है, अच्छे फॉर्म में है ये। सिलेक्शन इसके कम है क्योंकि रिजवान और लेथम को सारे लोग लेके जाएंगे, इसकी सिलेक्शन कम है। जीएल में तुम इसे कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना। डी कॉनवे की बात करें, इसकी सिलेक्शन भी गिरेगी पिछले मैच में, ये भी अनलकी आउट हो गया, बोल्ड हो गया था, ठीक है, बट प्लेयर अच्छा है, कभी भी कम बैक कर सकता है। बयालीस के एवरेज से ये खेलता है। जीएल की आपकी अच्छी पिक है, स्मॉल लीग में इसको अवॉइड करेंगे लोग। केन विलियमसन अच्छा खेल रहा था बट आउट हो गया ये भी, फॉर्म में है, मार मार सकता है ये, स्मॉल लीग का मस्ट पिक प्लेयर है, तो लेकर ज़रूर जाना। बावन का एवरेज फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में फिफ्टी नाइन का एवरेज, ठीक है। फॉर्म अच्छी है, twenty six, ninety four, sixty one, forty six, तगड़ा प्लेयर है, छोड़ नहीं सकते इसे। लेथम की बात करें, थोड़ा सा डाउन चल रहा है ये, इक्कीस के एवरेज से खेलता है पंद्रह मैचों में, चौबीस चौबीस का एवरेज है फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में सत्रह का एवरेज है, ठीक है। वेन्यू पे इसने बयालीस रन किए हैं एक मैच में। ओवरऑल फॉर्म की बात करें, बयालीस रन, पैंतीस रन, सात रन, सत्रह रन, प्लेयर ये अच्छा है, ठीक है। डेरल मिशेल की बात करें, ये भी एक अच्छे टच में मुझे दिख रहा था, ये प्लेयर भी अच्छे टच में था। एक मैच में इसने छत्तीस रन उसने किए वेन्यू पे पिछले वाले मैच में। ओडीआई का इसका इक्यावन का एवरेज है। फॉर्म की बात करें, छत्तीस रन, जीरो विकेट, तीन विकेट, जीरो रन, तीन विकेट, क्योंकि बॉलिंग पार्ट टाइमर कराता है ये, अगर इसे बॉलिंग मिली तो एक दो विकेट निकाल के जा भी सकता है, ठीक है। ये भी काफ़ी अच्छा प्लेयर होता है। ग्लेन फिलिप्स अच्छा किया पिछले मैच में, सैंतीस रन, एक विकेट निकाले, ठीक है। तैंतीस के एवरेज से ये खेलता है। फॉर्म की बात करें, जीरो रन, जीरो विकेट, चौंतीस रन, जीरो विकेट, अच्छा खेला था ये, ये भी अच्छा पिक है आपका।
माइकल ब्रेसवेल, देखो माइकल ब्रेसवेल क्या था ना, विकेट भी निकाला, तुम्हें रन भी दिया और काफ़ी अच्छे टच में इसकी बैटिंग मुझे दिख रही थी, ठीक है। काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया इसने, 43 प्लस 2 विकेट। मैंने ब्रेसवेल को नहीं लिया था, लेना चाहिए था, बट फिर भी ऐसी कोई मुझे दिक्कत नहीं आई क्योंकि मेरा अपोनेंट भी ब्रेसवेल को लेकर नहीं आया था, क्लीन स्वीप हमने किया हुआ था, ठीक है। आज बात करते हैं मिशेल सेंटनर की। मिशेल सेंटनर विकेटलेस रहा बट ठीक ठाक किया इस मैच में, चांस है कि विकेट निकाल ले अगर फर्स्ट इनकी बॉलिंग आती है तो मस्त पिक रहेगा ये फर्स्ट बॉलिंग पे, ठीक है। इच सौडी नहीं खेला था पिछले मैच में, शायद इस मैच में इसे खिला सकते हैं। हम्म, अच्छा बॉलर है, विकेट निकालता है। टीम सऊदी ने भी एक विकेट निकाला था, अच्छी बॉलिंग करा रहा था। लॉकी फर्ग्यूसन विकेटलेस रहा, अच्छा बॉलर है, विकेट निकालता है, ठीक है। न्यूजीलैंड के बॉलिंग स्पेल्स की बात करें तो स्टार्टिंग ओवर्स में आपको एल फर्ग्यूसन सऊदी कराते हुए मिलेंगे, बीच में ये ब्रेसवेल को लाएंगे क्योंकि दोनों लेफ्ट हैंडर बैट्समैन स्टार्टिंग में आते हैं पाकिस्तान के, उनके लिए ये ब्रेसवेल को लेकर आएंगे। डेथ ओवर में बात करें तो एल फर्ग्यूसन, टी सऊदी, ठीक है, और सेंटर आपको देखने को मिलेगा, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली चांस है फर्ग्यूसन सऊदी ही संभालें। जो एस शिपले है ना वो आएगा बॉलिंग कराने के लिए। एस शिपले अच्छा बॉलर है। हाँ, एस शिपले से मुझे याद है ना, एस शिपले को तुम याद रखना, ग्रैंड लीग का बहुत अच्छा प्लेयर है एस शिपले। काफ़ी अच्छी बॉलिंग इसने कराई थी, विकेट तो नहीं मिला बट बॉलिंग इसने अच्छी कराई थी। हम्म, तो एस शिपले को ध्यान रखना अगर फर्स्ट बॉलिंग आती है न्यूजीलैंड की तो। Captain vice captain safe choice की बात करें, बाबर आजम, केन विलियमसन, रिजवान को ये सब बनाएंगे, ठीक है। रिस्की और ग्रैंड लीग की देखो हम बात करते हैं। रिस्की और ग्रैंड लीग इमामुल हक, क्यों इमामुल हक? क्योंकि ये ओपनिंग करने आता है, अच्छा बैट्समैन है, बट पिछले मैच में नहीं खेला, सिलेक्शन इसकी काफ़ी कम होगी। तुम लेकर जाना, कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना, ग्रैंड लीग निकाल लेना। हारिस सोहेल की बात करें, काफ़ी अच्छे टच में था, मिडिल ऑर्डर आकर संभालता है, टॉप ऑर्डर अगर डाउन हुआ तो हारिस सोहेल आके पूरा संभालेगा। काफ़ी अच्छा टच में बैट्समैन ये रहता है और बड़ा अच्छा हिटर है, बहुत अच्छा मारता है, तो ये भी तुम्हारी ग्रैंड लीग की चॉइस है। हारिस रऊफ सिलेक्शन इसके गिरने वाले हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि विकेटलेस विकेट निकाला था, एक विकेट निकाला था ये, बट मोस्टली लोग नसीम शाह के साथ जाएंगे, तो इससे आप ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राई कर सकते हो। फर्स्ट बॉलिंग, फर्स्ट सेकंड ये दोनों में अच्छा करता है, ठीक है। डी कॉनवे सिलेक्शन इसके गिरेंगे, पिछले मैच में परफॉर्म नहीं कर पाया था इसलिए इसके सिलेक्शन गिरेंगे। डी कॉनवे को तुम ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, ओपनिंग करने आता है, काफ़ी क्लास प्लेयर है ये। फिन एलन अच्छे फॉर्म में दिख रहा था, फिन एलन जो है मुझे अच्छे फॉर्म में दिख रहा था, ओपनिंग करने आता है, रुक के खेल रहा है, सत्तर अस्सी रन मार सकता है ये, इसके अंदर मुझे दिख रहा है कि ये प्लेयर अगर थोड़ा सा रुकेगा तो मारेगा। ग्रैंड लीग की तुम्हारी अच्छी चॉइस है, काफ़ी कम लोग लेकर जाएंगे, ठीक है। बात करें शिपले की, मैंने पहले बता दिया, शिपले काफ़ी अच्छा बॉलर लगा मुझे, काफ़ी अच्छी इसने बॉलिंग कराई, विकेट ले रहा, सिलेक्शन से काफ़ी कम है, तुम ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। ए सलमान काफ़ी कम लोग लेकर जाएंगे, अच्छा है, मिडिल ऑर्डर आके संभालता है, ग्रैंड लीग की अच्छी भी है तुम्हारी। देखो मोहम्मद वसीम एक विकेट इसने निकाला था, इस पहले अपने पूरी नहीं करी थी, ठीक है, बट एक चीज़ का ध्यान रखना, सिलेक्शन इसके कम है, बॉलर तुम्हारा फॉर्म में है, ठीक है, अच्छी इसकी बॉलिंग है, विकेट निकालने के इसके पूरे चांस है। जो काम नसीम शाह ने किया मोहम्मद वसीम भी कर सकता है, तो अगर तुम इसे कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करोगे ग्रैंड लीग तुम्हारी निकल जाएगी, ठीक है।
तो ये कुछ आज का हमारा प्रेडिक्शन था। चलते हैं dream11 टीम पे। उससे पहले फाइनल टीम जो होगी मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करूंगा। कोई भी फर्दर न्यूज़ आती है टेलीग्राम पे शेयर करूंगा। टेलीग्राम ज्वाइन करने के आपके फ़ायदे ये हैं ना, लाइनअप आने के बाद, टॉस होने के बाद फाइनल टीम मैं आपको यहाँ पे देता हूँ। किसी तरह की टीम न्यूज़ आती है, ठीक है, वो भी मैं अपडेट करता हूँ। सारी चीज़ें मैच से रिलेटेड मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे अपने बता देता हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूँगा, FANTASY CAPTAIN चैनल का नाम है, जाकर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। वहाँ पे सारी न्यूज़ मैं आपको दे दूँगा। तो अभी तक आपको वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी है लाइक करो फटाक से और चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है। चलो चलते हैं अब dream11 की टीम पे, ठीक है। Latham, Rizwan, Williamson, Azam, Fakhar Zaman, M Bracewell, M Nawaz, फिलहाल डेमो टीम है, ये ध्यान रखना। और टीम सऊदी, एल फर्ग्यूसन, उस्मान मीर और नसीम शाह, फिलहाल मैं इन प्लेयर को लेकर जा रहा हूँ डेमो टीम। फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करूँगा, डिस्क्रिप्शन से आके ज्वाइन करना। और कुछ ज़रा प्लेयर की बात करें ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग, तो स्मॉल लीग में तो रिजवान लेथम को सारे लेके जाएंगे। तुम क्या करना, फिन एलन को ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। फिन एलन को अगर लेकर जाओगे ना तो फिन एलन तुम्हारा कैप्टन वाइस कैप्टन ज़रूर होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना। बैटिंग सेक्शन से बात करें ना, बैटिंग सेक्शन से इमामुल हक तुम्हारी ग्रैंड लीग की अच्छी चॉइस है, डी कॉन में ग्रैंड लीग की अच्छी चॉइस रहेगा, हरीश सोहेल अच्छी चॉइस रहेगा, ठीक है। ग्लेन फिलिप्स भी ठीक ठाक चॉइस है तुम्हारे। डिफरेंशियल जाना चाहो तो ग्लेन फिलिप्स को लेकर जाना, क्योंकि मिडिल ऑर्डर आकर संभालता है और बॉलिंग ये कराएगा, एक आध दो ओवर, चार ओवर, पाँच ओवर ये कराया था, पिछले मैच में भी कराया था इसने, एक विकेट इसने निकाला भी था, ठीक है ना। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, सेफ एम नवाज, ब्रेसवेल है, ठीक है। डिफरेंशियल तुम ट्राई करना चाहो, ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहो, सेंटिनल को लेके जाना कब, जब फर्स्ट बॉलिंग है, ठीक है ना, किसकी, न्यूजीलैंड की जब फर्स्ट बॉलिंग है तो सेंटिनल को ट्राई करना। मिशेल को तुम लेके जा सकते हो न्यूजीलैंड की फर्स्ट बैटिंग में, ठीक है। और आगा सलमान को तुम ट्राई करना, ठीक है। मल्टीपल टीम बना रहे हो तो ट्राई करना, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन से बात करें ना, बॉलिंग सेक्शन से देखो हरीश रऊफ की सिलेक्शन कम है, काफ़ी कम लोग लेके जा रहे हैं, पचास साठ परसेंट लोग लेके जाएंगे, इसको भी तुम डिफरेंशियल में लेके जाना। L Ferguson captain vice captain इसे भी ट्राई करना, ठीक है। कब, जब न्यूजीलैंड की फर्स्ट बॉलिंग है। मोहम्मद वसीम को भी देखो सिलेक्शन काफ़ी कम है, प्लेयर अच्छा है, नसीम शाह जैसा पाँच चार विकेट ये भी निकाल लेता है तो तुम्हारी ग्रैंड लीग निकल जाएगी, तो ये तुम्हारी ग्रैंड लीग की अच्छी चॉइस है। कैप्टन वाइस कैप्टन से ज़रूर ट्राई करना। एच शिपले जो बॉलर की मैं बात कर रहा था ना, इसने काफ़ी अच्छी स्पेल करी थी, रन बहुत कम दिए थे, काफ़ी अच्छी बॉलिंग करा रहा था ये। पहली बॉलिंग अगर न्यूजीलैंड की आई तो भाई कैप्टन वाइस कैप्टन से ज़रूर ट्राई करना ग्रैंड लीग में, ठीक है, ये ज़रूर अच्छा करेगा। तो ये कुछ हमारे थे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की चॉइस, ठीक है। फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा, चैनल ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और फाइनल टीम मैं आपको वहीं पे दूंगा, टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लो, आ जाओ, कमाते हैं साथ में। क्लीन स्वीप जा रहे हैं सारे, पिछला वाला ओडीआई जो था वो क्लीन स्वीप गया था, सेकंड ओडीआई भी क्लीन स्वीप जाएगा, टेंशन ना लो, बस आकर ज्वाइन करो, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।